हम आए दिन देखते हैं कि दलितों के साथ हर रोज कोई ना कोई दुर्व्यवहार होता ही आ रहा है। रोजाना हमें ऐसे कई मामले सुनने के लिए मिलते हैं जिसमें दलितों के साथ अत्याचार होता हमें दिखाई देता है। नमस्कार, मेरा नाम काजल है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Equality News. और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर ले। दलितों का शोषण कोई आज की बात नहीं है, सदियों से उनका शोषण होता चला आ रहा है। उनसे उनके सारे संसाधन छीन लिए गए। मनुस्मृति जैसे ग्रंथों ने उन्हें दीनहीन बना दिया, उन्हें शिक्षा से वंचित किया गया और धन संपदा से वंचित भी किया गया। उन्हें भाग्य, भगवान तथा पुनर्जन्म का भय दिखाकर और अंधविश्वास बनाकर गुलाम बनाए रखा गया। अब ऐसा ही एक मामला मध्य प्रदेश के Indore से भी सामने आया है। दरअसल हुआ कुछ ऐसा कि मध्य प्रदेश के Indore के खुड़ैल थाना स्थित कंपील चौकी के अंतर्गत आने वाले ग्राम तिल और बुजुर्ग में एक दलित परिवार पर हिंदुवादी असामाजिक तत्वों द्वारा 250 से 300 लोगों द्वारा हमला किया गया, जिसमें एक महिला और एक युवक गंभीर रूप से घायल हो गया है। तो वहीं 6 से 7 लोगों को मामूली चोटें भी आई है।
इस मालवा क्षेत्र में मवेशी उठाने का काम रविदास समाज के या वाल्मीकि समाज के या मुसलमान लोग करते हैं। अभी अभी हमारे आह्वान के मुताबिक लगभग जो है ना मतलब पाँच बरस से हम इस पे आह्वान चला रहे हैं कि हम मवेशी उठाने का काम नहीं करेंगे। और हमारे लोगों ने तिल्लौर खुद में उनके यहाँ पर अदर कास्ट में कुर्मी, बंजारा जो पिछड़ा वर्ग के हमारे भाई हैं, उनके यहाँ किसी बैल वगैरह की गाय की कोई जो ना मतलब मृत्यु हुई थी, उसमें उठाने के लिए उनसे कहा गया, उन्होंने कहा हम नहीं उठाएंगे। इस बात को लेकर झगड़ा शुरू हुआ और झगड़े की चर्चा जो ना दिन में कुछ हुई और रात को उन लोगों के यहाँ पे कम से कम ढाई सौ तीन सौ आदमी लोगों ने अटैक किया और उनके घरों में मारपीट की, महिलाओं को मारा पीटा, बच्चों को मारा पीटा और हमारे जो ना कई लोग जो घायल हुए हैं जिनको मेडिकल के लिए एम वाई हॉस्पिटल में भेजा गया। अभी हम पुलिस थाना जो ना चौकी कंपेल के आकर अपनी बात बता रहे हैं कि इनके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए, क्योंकि ये इस तरीके की घटनाएं जब भी घटती हैं तो इनके पीछे जो है ना जो आवरण हैं वो हमारी जितनी भी जो उच्च जाति के लोग हैं उनकी कहीं ना कहीं अंदर से सह होती है, अंदर से उनको संरक्षण होता है। जितने भी जो ना हिंदू संगठन है वो इन बातों को महत्व देते हैं और ख़ास करके भारत में तो जो ना इसीलिए हम धर्म परिवर्तन में जा रहे हैं कि हमारे साथ इन्हीं बातों के पीछे झगड़ा होता है।
इस विषय पर आखिर आपकी क्या राय है, हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। अभी के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News। खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।